Hello everyone, welcome to my channel. We will learn today Bihar सामान्य ज्ञान। आज हम लोग Bihar सामान्य ज्ञान से जानेंगे Bihar के महत्वपूर्ण ऐतिहासिक स्थल। ये जो टॉपिक होगा वह आने वाले Bpsc Bihar जो सुपर टेट होने वाली है one two five six to eight nine to ten और टेन प्लस टू के लिए, उसके लिए वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण है। सो वीडियो को स्किप ना करें, पूरा पूरा वीडियो देखकर अपने नॉलेज को इंक्रीज करें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो हम लोग जाने आज बोध गया के बारे में। गया से 14 किलोमीटर दक्षिण में स्थित बोध गया। देखिए, बोध गया बहुत ही लोकप्रिय प्लेस है, स्थान है। यहीं पीपल वृक्ष के नीचे गौतम बुद्ध जी को ज्ञान प्राप्त हुआ था। आपसे प्रश्न पूछा जाएगा कि भगवान बुद्ध को ज्ञान कहाँ प्राप्त हुआ था, तो आप कहेंगे बोधगया में पीपल वृक्ष के नीचे। भगवान बुद्ध ने अपना पहला उपदेश कहाँ दिया था? इसके साथ साथ भगवान बुद्ध की मृत्यु कहाँ हुई थी? तो भगवान बुद्ध ने अपना पहला उपदेश सारनाथ में दिया। भगवान बुद्ध की मृत्यु यानी निर्वाण जो हुई थी वह कुशीनगर में हुई थी और उनका जन्म कपिल वस्तु में हुआ था, लुम्बिनी के लुम्बिनी, कपिल वस्तु के लुम्बिनी में, ठीक है। और जो बोध गया है, पीपल वृक्ष के नीचे गौतम बुद्ध को जी को ज्ञान प्राप्त हुआ और इस वृक्ष को बोधि वृक्ष और इस स्थान को उर्वेला कहा जाता है। ऐसा माना जाता है कि भगवान बुद्ध जी ने घोर तपस्या के बाद काफी उर्वेला के जंगलों में भटकते रहे, किसकी तलाश में? ज्ञान की तलाश में। अंत में उन्हें इसी बौद्ध वृक्ष के नीचे उर्वेला के घने जंगलों में ज्ञान प्राप्त हुआ। सम्राट अशोक ने यहीं से पीपल के छोटे-छोटे पौधे श्रीलंका भिजवाए थे। और पता है आपको कि श्रीलंका जाने वाले उनके पुत्र और पुत्री का क्या नाम था? उनके पुत्र का नाम था महेंद्र, ठीक है, और पुत्री का नाम था संघमित्रा। आप आगे जाने। बोधगया के निकट निरंजना नदी बहती है। कौन नदी बहती है बोधगया के निकट? निरंजना नदी। जब भगवान बुद्ध ने स्नान किया था, यही महाबोधि मंदिर है जहाँ भगवान बुद्ध का की विशाल प्रतिमा है। भगवान बुद्ध के जन्म के लगभग 2600 वर्ष बाद यूनेस्को ने जुलाई 2002 में बोधगया स्थित महाबोधि मंदिर को विश्व विरासत घोषित किया। देखिए, अभी तो हाल ही में भारत सरकार और Bihar सरकार के सहयोग से इंटरनेशनल हवाई अड्डा भी खोला गया गया में, ताकि आपको तो पता है कि जितना ज़्यादा जैन धर्म नहीं फैला विदेशों में, उतना ज़्यादा फैला कौन धर्म? बौद्ध धर्म। ठीक है, आप आगे जाने। 1400 साल पुराने 180 फुट ऊंचे इस मूर्ति को यूनेस्को ने पुरातात्विक चमत्कार माना है। सोचिए कितनी साल पुरानी ये मूर्ति है और किसने इसे पुरातात्विक चमत्कार माना है? तो यूनेस्को ने। अनिमेष लोचन चैत्य इसी महाबोधि मंदिर के निकट स्थित है, जहाँ ज्ञान प्राप्ति के भगवान बुद्ध एक टक देखते खड़े रहने के बाद, मतलब वहाँ ज्ञान जब प्राप्ति हुआ तो भगवान बुद्ध एक टक देखते और खड़े थे। चक चंका मन का एक उठा चबूतरा जहाँ भगवान बुद्ध ऊपर नीचे टहले थे, जहाँ जानने को यह ज्ञान विश्व को दिए जाए अथवा नहीं, यहीं पर एक विशाल धर्म चक्र अथवा विधि चक्र के साथ तिब्बती मठ भी स्थित है। यानी तिब्बत के लोग यहाँ पर आते हैं। क्यों आते हैं? तो क्योंकि उनके जो भगवान हैं, भगवान बुद्ध जी, उनका यहाँ पर ज्ञान प्राप्ति हुआ था और यहाँ मंदिर भी है जिसके दर्शन के लिए वो यहाँ आते हैं। अब आगे जाने गया। फल्गु नदी के किनारे बसा गया Bihar का एक प्रमुख ऐतिहासिक और धार्मिक स्थल है। यहाँ पर स्थित विष्णुपद मंदिर का निर्माण इंदौर की रानी अहिल्याबाई ने कराया था। गया में क्या है? विष्णुपद की मंदिर है। गया में कुषाण और गुप्त काल का निर्माण कार्य देखने को मिलता है। समुद्रगुप्त के समय श्रीलंका के शासक मेघवर्मन ने गया में एक विहार का निर्माण किया था। समुद्रगुप्त के समय में श्रीलंका के शासक मेघवर्मन ने गया में एक विहार का निर्माण किया था। और यहाँ पर क्या विष्णुपद मंदिर भी है, जिसे किसने निर्माण कराया था? इंदौर की रानी अहिल्याबाई ने निर्माण कराया था। ओके, बंगाल के शासक शशांक, इसे भी आप गौर करें, ने इन धार्मिक स्थलों को नष्ट कर दिया और बोधगया स्थित बोधि वृक्ष को भी नुकसान पहुंचाया। अब यहाँ से भी क्वेश्चन राइज हो, किस शासक ने, बंगाल के किस शासक ने बोधगया में बोधि वृक्ष को नुकसान पहुंचाया? तो आप बेशक कह सकते हैं शशांक। पाल शासकों के अधीन इन धार्मिक स्थलों का पुनर्निर्माण हुआ। गया प्राचीन काल में धातु के मार्ग पर अंतिम पड़ाव स्थल था। ठीक है, ओके, आपने यूनिट कंप्लीट कर ली। यदि आपको वीडियो पसंद आया अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, वीडियो लाइक करना ना भूलें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।